नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों आज आप सभी के साथ एक छोटे स्टॉक के बारे में बात करूंगा। ये पेनी स्टॉक तो इसे नहीं कह सकते हम लोग, क्योंकि इसका मार्केट कैप पेनी स्टॉक कहने लायक नहीं लगेगा आपको, बट ये स्टॉक जो है इसके लिए खबर बहुत बड़ी आती हुई दिख रही है। इस स्टॉक को मैंने आपको आज से लगभग एक डेढ़ साल पहले लास्ट ईयर मार्च में रिकमेंड करा था। इस स्टॉक का भाव छह रुपये हुआ करता था। ये पेनी स्टॉक था और मैंने इस स्टॉक को पेनी स्टॉक के रूप में ही आपको रिकमेंड करा था और मैंने इस स्टॉक के लिए आपसे कहा था कि होल्ड कर लो इसे 10 साल 15 साल, बस छोड़ दो इसे, खरीद के भूल जाओ, इतना पैसा लगाओ कि ये समझ लो मेरा पैसा खत्म हो गया और मुझे गम नहीं है। स्टॉक का भाव छह रुपये था, मैंने आपसे कहा था मात्र 100 शेयर ले लो, 600 रुपये किसी के लिए भी भारी नहीं होते। 100 शेयर बोला था, स्टॉक में चल नहीं चला, लेकिन एक समय ऐसा आया लगभग अगस्त सितंबर के महीने में स्टॉक 5-7 महीने का कंसोलिडेट करके स्टॉक आपको 20-24 रुपए तक जाता हुआ दिखा था और उसके बाद गिरावट स्टार्ट हुई स्टॉक में। 10-11 रुपए पे स्टॉक पिछले 5-7 महीने से ट्रेड कर रहा है। आज कुछ बहुत बड़े डेवलपमेंट हो रहे हैं कंपनी के लिए, बैलेंस शीट के लिए, यानी कि कंपनी के फाइनेंशियल्स कुछ इंप्रूव होते हुए दिखे हैं और इस खबर के बाद स्टॉक का प्राइस 20% के ऊपरी स्तर पर आकर कहीं ना कहीं टिकता हुआ दिखा है। एंड मुझे कुछ साइट पे तो ये सर्किट है और कुछ जगह ऐसा दिख रहा है 20.08% ऊपर, तो कहीं ना कहीं सर्किट पे मैं इसका देखना चाहूंगा। अपर सर्किट 13.50 का है, तेरह रुपए पचास पैसे पे चल रहा है ये स्टॉक और इसने अपर सर्किट लगा दिया है। ये बजाज ग्रुप का स्टॉक है। अभी मैं स्टॉक का नाम भी बता रहा हूं आपको, पहले इसकी डिटेलिंग कर दूं मैं। पचास, सॉरी, बजाज ग्रुप का स्टॉक है और 52 वीक हाई 22.35 का है। लाइफ टाइम हाई इसका 500 रुपए का है, 500 रुपए का लाइफ टाइम हाई है। और एक चीज और बताना चाहूंगा, ये जो 500 रुपए का हाई है ऐसा नहीं है यहां आया फिर गिरता ही रहा है, गिरता नहीं, 4-5 रुपए पे था ये, उसके बाद 500 तक गया है, फिर गिरा है 4-5 रुपए पे और अभी ये 13 रुपए पे ट्रेड कर रहा है। 4-5 रुपए से अभी जब मैंने रिकमेंड करा था फर्स्ट टाइम 6 रुपए के करीब, तब ये स्टॉक 24 रुपए पे था। डिस्क्लेमर ये देना चाहता हूं, ये स्टॉक मैं भी होल्ड करता हूं बहुत पहले से, ठीक है। अब आते हैं स्टॉक के नाम पे। ये एक शुगर स्टॉक है, Bajaj Hindustan sugar limited, Bajaj group का ये स्टॉक है। और ये मुझे लगता है शायद आप लोगों ने इसका नाम वगैरह सुना हो। मैं आपको पर्सनली रिकमेंड नहीं कर रहा हूं ये बाय करने के लिए, आपके ऊपर डिपेंड करता है, खरीदना है खरीदो, नहीं खरीदना मत खरीदो। जो डेवलपमेंट हुआ आज वो मैं बताऊंगा, क्योंकि इन तरीके के स्टॉक्स को ज्यादा रिकमेंड करता नहीं हूं मैं। रिस्क के ऊपर है। अगर आप सोच रहे हो अभी ये 13 रुपए का स्टॉक है, 13.5, आप कहते हो मैं 100 रुपए लगाता हूँ, 1350 रुपए खर्च हो गए मेरे, एक्सपेंस कर दिए मैंने, छोड़ देता हूँ। स्टॉक में मेरा सौ रुपए, तेरह रुपए वाले बीस, पच्चीस, तीस, चालीस कोई टारगेट नहीं है। मेरा मानना है 5 से 10 साल रुकूंगा मैं, हो सकता है ये स्टॉक एक बार मुझे 400-500 रुपए का लेवल दोबारा दिखाए, बहुत बड़ी बात है। और नहीं दिखाएगा तो मेरा कुछ नहीं लेके जाएगा, सिंपल सी बात है, मेरा ये व्यू है। इस स्टॉक की बात करूं तो 1700 करोड़ का मार्केट कैप है इस कंपनी का, और आज 20% के सर्किट पे आके खड़ा हो गया है ये स्टॉक। आज का लो ग्यारह रुपए पच्चीस पैसे का है और जो खबर आई है उसके बाद इसमें रैली बनी है। सबसे पहले आपको मैं न्यूज बताता हूं क्या है। कंपनी पेड एंटायर यानी पूरा overdues toward term loan instalments till September 2022, 2022 तक के जो भी इनके ओवरड्यूज थे, लोन इंस्टॉलमेंट थे, सबको कंपनी ने भर दिया है। Term loan interest till November 2022 यानी नवंबर 2022 जो अभी अभी बीता है, दिसंबर चल रहा है, यहां तक के सब भर दिए। अब कंपनी क्या कह रही है, company says no overdues in accounts and is fully regular with all the lenders and on it, यानी कि लेंडर्स के साथ तारीख पे इन्होंने सारे ड्यूज कंप्लीट करे हैं और अभी नो ड्यूज यानी कोई भी कंपनी के ऊपर ड्यू नहीं है। ये बहुत बड़ी खबर है। इसी दम पे स्टॉक उछला है, कोई भी ऐसा नहीं है कि अब स्टॉक चलेगा, मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, मैं आपको फिर कह रहा हूं आपके ऊपर डिपेंड करता है। मेरा जो व्यू था मैंने आपको बताया। बट इस स्टॉक की बात करें, 5 करोड़ शेयर्स ट्रेड हुए हैं आज, 5 करोड़ शेयर्स सर्किट पे बैठा है, अब ट्रेड नहीं हो रहा। आपको पता है सर्किट लगने के बाद ट्रेड कम हो जाता है। और एवरेज वॉल्यूम 33 लाख शेयर्स के दिख रहे हैं इसमें जो कल हुए हैं। परसों 5 दिन का एवरेज 50 लाख शेयर है, 30 दिन का एवरेज 35 लाख शेयर है। डिलीवरी परसेंटेज कल के सेशन में 58% की थी, 5 दिन का एवरेज 51% है, 30 दिन का एवरेज 50% का है। रिटर्न्स की बात करें तो एक हफ्ते में तो 20% का रिटर्न हो गया क्योंकि आज ही 20% भागा है। एक महीने में 28% के रिटर्न है, 3 महीने में 27% के, ईयर टू डे 11% नेगेटिव है ये स्टॉक। इस स्टॉक का मैं आपको 5 साल का चार्ट खोल के बताऊं तो स्टॉक में रिसेंटली जो मैं आपसे कह रहा था जुलाई, जून जुलाई में स्टॉक में लगे थे 2021 की जून जुलाई में लगभग 23-24 रुपए के हाइस, और स्टॉक 6 रुपए से चलना, 3 रुपए से चलना शुरू हुआ था, 6 रुपए पे रिकमेंड करा था। 10 साल का चार्ट खोल रखा है मैंने, कुछ भी नहीं दिख रहा, यूं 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 दिख रहा है। ऊपर में स्टॉक बीस तीस रुपए तक चला जाता है, नीचे में 4 रुपए। मैंने लाइफ टाइम चार्ट खोला है तो 2002 में स्टॉक का भाव चार रुपए चालीस पैसे का हुआ करता था और 2006 में स्टॉक का भाव साढ़े चार सौ रुपए हो गया था। और फिर वहां से गिरावट हुई है स्टॉक में और अभी तक स्टॉक ऊपर नहीं आया है, अभी भी 6-7 रुपए का लो दिख रहा है और आज साढ़े तेरह रुपए पे। ये अपडेट है, कंपनी ने सारे ड्यूज क्लियर करें, इसी की वजह से स्टॉक आज आपको भागता हुआ दिखा है, वो भी 20%। तो ये इस स्टॉक की कहानी है, ये इस स्टॉक पे खबर है जिसकी वजह से भाग रहा है। और चीनी शेयर है ये, एक आपको नाम ही शुगर दिख रहा है तो चीनी शुगर है, बजाज ग्रुप का स्टॉक है, तो ग्रुप तो अच्छा है, स्टॉक खराब है क्योंकि लॉस ही कर रहा है कंपनी जो है, धीरे धीरे प्रॉफिट कम ही हो रहा है कंपनी का, बट मुझे लगता है ये आगे पीछे हो गए आउट परफॉर्म करेगी कंपनी। तो ये मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.